नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पर। मैं पूनम आपके साथ। मद्रास हाईकोर्ट ने 21 दिसंबर को आय से ज्यादा प्रॉपर्टी मामले में तमिलनाडु के पूर्व उच्च शिक्षा मंत्री के पोनमुडी और उनकी पत्नी को 3 साल की सजा सुनाई। कोर्ट ने दोनों के खिलाफ 50-50 लाख रुपए का जुर्माना भी लगाया। दोनों पौने दो करोड़ रुपए की आय से ज्यादा प्रॉपर्टी मामले में दोषी पाए गए थे। मामले में कोर्ट का फैसला आने के बाद के पोनमुडी विधायक पद के लिए अयोग्य हो गए हैं। साथ ही उन्होंने मंत्री पद भी खो दिया। मामले में कोर्ट का फैसला आने से पहले तक वे उच्च शिक्षा मंत्री थे। अब यह विभाग पिछड़ा वर्ग कल्याण मंत्री आर एस राजकन्नपन को दे दिया गया है। तमिलनाडु के राजभवन की ओर से प्रेस नोट जारी कर इसकी जानकारी दी गई। बताया गया कि मुख्यमंत्री स्टालिन ने राज्यपाल आर एन रवि से इसकी सिफारिश की थी, जिसे राजभवन ने मंजूरी दे दी। यह फैसला न्यायमूर्ति जी जयचंद्रन ने सुनाया। हाई कोर्ट की ओर से फैसला सुनाए जाने के बाद आरोपियों के वकील एन आर एलांगो ने अपील की, मेरे मुवक्किल की सजा 30 दिन के लिए निलंबित की जाए, जिससे वो सजा के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल कर सके। हाईकोर्ट ने उनकी अपील को स्वीकार कर लिया। साथ ही यह भी कहा कि निलंबन का समय पूरा होने के बाद उन्हें विल्लुपुरम में ट्रायल कोर्ट में आत्मसमर्पण करना होगा। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।